Hello guys welcome back to the Simple Snip Code तो जैसे के हमने इसके पिछले एड़े वीडियो में हमें semi question किया था configure IP routing using RIP बट उसमें हमने 3 routers, 3 switches and 3 pieces को लेके हमने configure किया था बट इसमें हम कुछ अलग करने वाल है तो इसमें आप thumbnail में देखी लिया होगा कि हम semi करने वाल है configure IP routing using RIP बट में हम 3 routers, 3 switches and 6 pieces को लेके हम configure करने वाले तो स्टार्ट करते है वीडियो को तो मैं सबसे पहले 3 routers लेता हूं तो मैं 1841 का 3 routers लेता हूं यह हमें आप 3 switches लेना है तो मैं 2950 का 3 switches ले रहा हूं इसमें 24 ports है तो मैंने 3 switches ले लिया आप मुझे का करना है 6 pieces लेना है तो मैं पीसे के tab में आता हूं और pieces लेते हैं तो मैंने 6 pieces ले लिये तो भी हम इसको करते है connect इसको भी हम करते है connect तो आप लोग को पहले से मालूँ होगा कि आपने मेरा पिछला वीडियो देखा वा तो आप लोग को मालूँ होगा कि कभी भी अगर हम राउटर 1 में अभी हम राउटर 1 में हम connect करेंगे तो हमारे एक वायर यहां से connect होगा एक वायर यहां से लट होगा एक वायर यहां से लुका है यहां से हुआ है वह है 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 हमें थीन आपड़ेगा एक्स्नॉट्स लगाने पड़ेंगे रॉटर्स में तो मैं रॉटर जिरो रॉटर 2 में वन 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 दोंगा और आउटर वन में तू स्वाइब तुछ दूस्पर गया मैं फिर मुझे जाना है रावटर जिड्रो में फिर सबसे पहले आप देखे पर अब सुम देख सकते हो तो एधर पर यह ग्रीन लाइट जलती हो दिखे हैं आपको सब्सक्राइब करना है तो हमने आपका कुछ नहीं होगी हमें WIC1T क्योंट क्या है क्योंकि WIC1T के वाल एक पोट्स होते हैं आप WIC12T दीखोगे तो इसमें 2 पोट्स होते हैं तो अभी हमें 2 पोट्स जरूत निया है तो हम एक्स्टा क्यों लगा तो अभी हमें वन पूट किरते हैं तो हम निए सब्सक्राइब करते हैं तो मैं यहां से ड्राइगन डॉप करता हूं और इसको अफ कर दिया तो मैं दो पूट लगा दिया कोगे तो करते हैं तो आप जो जो करें आप फोहीं युट करें तो अगर नहीं दिया यह आप आप अथो आटोमेटिकली चूस करें सब्सक्राइब के स्भी की से तो प्रीक्शन करते हैं अधने जीटने पीसे सब को स्विचें संफने कर लेता हुं कि तो मैं कनेक्श कर रहा हूं कि मैंने इस सब्सूच्री से शरणा कर लिया कि मैं करता हूं जितने भी करता हूं राउटर 1 से में राउटर 2 को कनेक करता हूं तो अभी हमारा connection done हो गया तो अभी हमारा connection हो गया है क्या करते हैं कि सब का पहले IP करेते हैं यह कौन से नेट्वर के पहले पहले PC0 का लिख लेता हूं IP address 192.168.1.2 दे दिया मैंने धर पेसको फिन पीसी वन को देता हूं 192.168.1.3 दे दिया मैंने और यह दोनों का default gate पे सेम लाएगा तो मैंने 192.168.1.4 फिर मैं दुसरा नेट्वर्क में आ गया तो मैंने 192.168.2 मैं तूसरे शार्ट कता है धर पे तो 2.2 192.168.2.3 है यह यह वन 192.168.2.4 इसका यह दोनों का default gate फिर मैं PC4 में आ गया मैं तो मैं 192.168.3.2 है फिर फिर 192.168.3.3 है कि यह सका default gate में गयता हूं 192.168.3.4 ओके तो आदा हूं तो चौते नेटों में तो चौते नेटों का मैं पी देता हूं 192.168.2 मैं यसको स्टार्ट करता हूं तो 4.2 हो जागा है मेरा इसका यह पी दिए ताहूं 192.168.4.3 कि यह से में नेटों सब्सक्राइब कर दिया है तो अभी से कॉन्फिग्रेशन करना बागी है कि तो अभी करते कॉन्फिग्र तो मैं क्या करता है जितने में पहले सब्सक्राइब कर लेता हूं टो पीश जीडिएवान डेकस्टोप में या मैं आपी का 192.168.1.2 फिर उसका डिफॉल एक गया है 192.168.1.4 फिर प्र फिर शीओंडेशन करना है प्र पीछ से जाना है पमएं तो पीछ और या प्र यह उसका डिफॉल गिट्ट पर गया है 192.168.1.4 फिर इसे कलोस करते फिर PC2 पर आगया हमें, PC2 के desktop में, फिर इसका IP confusion करना है हमें, तो 192.168.2.2 है, फिर 192.168.2.4, फिर इसे close करना है, यहां से close, फिर desktop में, फिर IP before address, 192.168.2.3, फिर इसका default gateway कहा है, मैंने 2.6 है, फिर 2.3 आएगा, फिर इसका default gateway पर गया है, 192.168.2.4 है, इसे close करता हूँ, फिर इसे फिर पीसी 4 पर आगया, PC4 का IP confusion करते है, तो IPC4 का IP address का है, 192.168.3.2 है, इसका default gateway पर गया है, 192.168.3.4, फिर इसे फिर इसे close करता हूँ, फिर PC5 पर आगया है, फिर desktop IP configuration, 192.168.3.3, फिर 192.168.3.4 है, फिर इसे close करते हैं, तो मैंने जितने फिर से सबके IP configuration कर लिए, तो अभी हम router सा करते है, तो पहले मैं करता हूँ, जितने भी switches है, वायर का connect है router को, पहले मैं उसका IP डाल लेता हूँ, देख लेता हूँ, फिरेSifiesजन देख लेता हूँ, गिसी से गएसका कर लेता हूँ, इस पहले मैं सबका, हो जितने, तीनो दॉत्पतिन आपि लेता हूं, तो पहले साको हम बाता हूँ, है दितने RAW देभिन संब्साफ़ांग, 'MY ему 192.168.1 that'sIt है तो मैंने 92 डाल दिया है 192 आएगा इसे टैम मारा से आन करना है तो अब जाते हैं यहां पर ग्रीन लाइट होगे इसाम सबका इपी कॉंफिटेस्ट हो जागा रहा सब पर ग्रीन लाइट हो जाएगा मैं जाना है राउटर वन में हूँ राउटर वन में फासिदन पर फिर मैं कॉन्फिग में है फिर फासिदन जिरुजु पर आना मुझे तो 192.168.3.4 डाला मैंने और से अन कर दिया तो अभी मैं मेरा स्विचे से जितने भी वायर राउटर सो कनेक्ट है उसके मैंने आइपी डाल दिये अभी जो राउटर से आउटर वायर कनेक्ट है यहां पर mouse work कर रहा हूं तो आप इसदे कि यह नेट्वर्क सीरल जियो जिरुजरु से करेक्ट है यह वायर तो मैं जाता हूँ राउटर जिरुजरु पर और सीरल जिरु जिरु जिरुजरु पर फिर मैं इसका आईपी कह है 192.168.4.2 है फिर मैं इसे टाइप मारता और ए कि यहां पर वायर करने इसका भी सेम ही है तो में 00 पर यहां फेपीशा पर एडरेस पह आप तो इसका इसका ही विएडरेस यह फिह पर आप एडरेस है फिर मुझे टैप बारना शर्फिर से हटा ना हुआ को करता हुए ने मैं इस पे मामस करूंगा तो तो मैं इसे पर मावस वर किया तो मुझे देश तके यह यह नहीं नहीं किसे से ंएंट ऑपास्टेक map 001 से तो मैं आपे क्लिक करता हूं और मैं हापे नाता हूं निसी में 010 पर 0010 पर शचील नोगा मैं और नॉट डालता हूं तो 190 पर 178.5.2 है पर मैं से अनल चाहिंजर कर दिता हूं और इसे तो यहां देशते हो कि जितने भी ग्रीन लाइट से सब रेड लाइट हो गया तो यहां नहीं मेरा एपी कॉन्फिरेशन हो गया तो अभी आपको चेक करना आपका एपी कॉन्फिरेशन तो आप मैसेज पीसी जीरो से यां अचाने का में धान सब्सक्राइब घटेशन सुचफ्रेशन पर मैं अग्रत अलगागे सब्सक्राइब analyze Have a रatanे चंद करता हूं कि पर भी मिघेल जीड़ा कि मेरा इंड करना है किस योसे करता हूं तो से मैं करता हूं मैं जाता हूं मैं जाने के बाद मैं रिपे क्लिक करता हूं मैं तो सब्सक्राइब सब्सक्राइब तो तीन नेटवर्क से कनेक्ट है तो पहले देख लेते हम किस से किसे नेटवर्क अधर्स क्या हो जाएगा 192.168.2.0 हो जाएगा तो मैंने हाँ पर 92 लिग दिया था 192 फिर मैं इसे एड़ करता हूं फिर जो मेरा राउटर वन है किस से कनेक्ट है राउटर जिरो से तो वहां पर राउटर जिरो का नेट्वर्क अधर्स क्या हो जाएगा इसे मैं से ख्लोज करता हूं कि मेरा मैसे जा रहे की नहीं जा रहे है पर जो हमारा नेटवर्क है जो हमने नेटवर्क पुरा कनेक्शन किया और जो आईपी कॉन्पेशन पूरा राउट टुट सेट किया इसको इसको इस्टाइबली सोने में एट लिस्ट वन 30 सेगंड में देख सकते हूँ तो मैं अभी क्या करता हूँ पीजिओ शीरो से मैं आउटर 1 को मैसे जाक्शन करता हूं यहीं तो यह इन प्रोग्रेस दिखा रहा है मिनसा प्रूट बला राउट शेट नहीं हुआ है तो मैं करता हूं फिर से मैं जाता हूं PC0 से मैं PC2 का मैस भीज़ देखता हूं तो इस टाम मुझे successful दिख रहे हैं अभी the connection established हो गया फिर मैं करता हूं PC1 से मैं message send करता हूं PC3 को तो failed हो गया फिर से PC1 से message मैं PC3 को भीज़ता हूं तो successful होगे तो अभी आप कोई भी PC से किसको message भीज़ दे सकते हो यह हमें correct output देगा तो इस video के लिए इतना ही था तो अभी next video में हम सेम करने वाले configure IP routing उसे ग्रिप इसमें हम तीन router तीन switches और तीन तीन 666 12 PC को लेके 12 PC को लेके हम routing करने वाले ओके configure करेंगे तो इस वीडियो के लिए इतना ही था अगर वीडियो अच्छा लागा हो तो subscribe और share जरू करें तो मिलते हैं next video में नए topic के साथ